Good morning students. Today we will uh, study the chapter 1 of history, that is uh, Introduction to Modern History, When, Where and How. चलिए स्टार्ट करते हैं। इस चैप्टर में बेसिकली हम लोग को ये समझना है कि हिस्ट्री का पीरियडाइजेशन कैसे हुआ, that means history को किस तरीके से कैटेगरी वाइज बांटा गया और उसको इस कैटेगरी में बांटने का मकसद क्या था। चलिए स्टार्ट करते हैं। अ, इसका फर्स्ट टॉपिक ही है कि पीरियडाइजेशन ऑफ हिस्ट्री। तो पीरियडाइजेशन ऑफ हिस्ट्री बेसिकली था कि हिस्ट्री को अलग-अलग पीरियड्स में बांटा गया था। तो ये काम, अ, ब्रिटिशर्स ने, अ, ब्रिटिशर्स ने अपने टाइम में शुरू किया गया, क्योंकि इसके पहले किसी ने भी हमारे इंडियन हिस्ट्री को पीरियड्स में नहीं बांटा था। ये काम जेम्स मिल ने किया था, जो स्कॉटलैंड से आए थे, ब्रिटिशर्स ने उनको बुलाया था। चलिए स्टार्ट करते हैं। Historians categorize the past into ancient, medieval and modern periods. तो रीज़न था क्यों? For the ease of study. That means अगर किसी चीज़ को हम लोग पार्ट वाइज डिवाइड करते हैं तो वो छोटे-छोटे जब पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है तो, तो उसको स्टडी करने में सुविधा होती है, उसको अच्छे तरीके से हम लोग डिटेल्ड वे में स्टडी कर सकते हैं और उससे हम लोग बहुत सारी जानकारियाँ प्राप्त कर सकते हैं। तो बेसिकली इसके पीछे का मकसद ब्रिटिशर्स के लिए कुछ और था। ब्रिटिशर्स लोग ये काम करने के पीछे उनका मकसद यही था कि वो हर एक काम अपने लिए जो भी पॉलिसी, जो भी वो लोग लॉ ब्रिटिश इंडिया में अपनाना चाहते थे, तो उसके पहले वो लोग अच्छे तरीके से पास्ट को स्टडी कर लेते थे एंड उसके वहाँ से वो लोग आइडिया लेकर नए लॉ और पॉलिसी इंडिया में लागू करवाते थे। So for example, ancient period of Indian history started with the rise of Harappan civilization and ended with the death of Raja Harshvardhan. ये हम लोग बोल सकते हैं कि हमारा जो इंडिया का हिस्ट्री है, इंडिया का इतिहास है, ये तीन पार्ट में, तीन चरणों में बांटा गया है, जिसको हम लोग एंशिएंट हिस्ट्री कहते हैं, मतलब प्राचीन इतिहास, एंड मध्ययुगीन इतिहास that means medieval period, और मॉडर्न पीरियड को हम लोग, अ, नव इतिहास कहते हैं। तो, अ, प्राचीन इतिहास का हम लोग का शुरुआत हुआ है हड़प्पन सिविलाइजेशन से लेकर, अ, राजा हर्षवर्धन के डेथ तक हुआ है। ये हमारा एंशिएंट हिस्ट्री है। नेक्स्ट है जो हमारा मेडिएवल हिस्ट्री है, ये स्टार्ट हुआ है राजा हर्षवर्धन की मृत्यु के बाद से। It ended with the, uh, with the death of Raja Harshvardhan and started with the establishment of British rule in India. ये यहाँ पर स्टार्ट होगा, started with the, uh, British rule in India, establishment of British rule in India. तो मिडिवल पीरियड का हम लोग कह सकते हैं राजा हर्षवर्धन के डेथ के बाद से लेकर ब्रिटिशर्स लोगों के भारत हमारे इंडिया में जो आगमन हुआ है 1600 के आसपास की बात है, उस पीरियड को हम लोग मिडिवल पीरियड में काउंट करते हैं। एंड मॉडर्न पीरियड जो है हमारा, It is believed to have begun with the decline of Mughal empire. Mughal empires के डिक्लाइन से modern history स्टार्ट होता है एंड ये कंटिन्यू कब तक हुआ है? जब तक इंडिया ने फ्रीडम को अचीव नहीं कर लिया, अप टू 1947 तक है। ये हमारा modern history है। That means इस it decline with the Mughal empire, क्योंकि मुगल एम्पायर औरंग औरंगजेब के मरने के बाद से मुगल एम्पायर डिक्लाइन करना स्टार्ट हो गया था। And the establishment of British rule in India in 1750 तक इनका एस्टैब्लिशमेंट हो चुका था, लेकिन इंडिया ने जब तक अपने फ्रीडम को अचीव नहीं किया 1947 तक, तब तक ये पूरी तरीके से हम लोग इसको modern history नहीं कहेंगे। तो modern history का पार्ट है डिक्लाइन ऑफ मुगल एम्पायर से लेकर until the India got independence up to 1947। तो ये पीरियडाइजेशन ऑफ हिस्ट्री को किया गया है। बेसिकली घुमा फिरा कर इससे एक ही मकसद होता है कि हम लोग अच्छे तरीके से हिस्ट्री को तीन पार्ट में बांट देने से हम हिस्ट्री को अच्छे तरीके से समझ कर पढ़ सकते हैं, डिटेल्ड वे में स्टडी कर सकते हैं। Ancient period, medieval period and modern period. इसके पहले तो, तो हम लोग को सिर्फ यही पता था कि हिस्ट्री है, तो हिस्ट्री कौन सा है। जैसे अगर हम लोग एग्जाम्पल लें, हमारा बॉडी का अगर पार्ट्स, हमारा बॉडी को ही ले ले, तो हमारे बॉडी को अगर आपको डिवाइड करना हो तो आप इस तरीके से नहीं कर पाओगे कि हाथ अलग है, पैर अलग है, धड़ अलग है, गर्दन अलग है, पेट अलग है, छाती अलग है। नहीं, आपको अगर बॉडी को डिवाइड करना होगा तो बॉडी को सिस्टम में डिवाइड करना होगा। तो सेवन सिस्टम्स होते हैं, circulatory system, digestive system, excretory system, <clears throat> nervous system, इस तरीके से सेवन सिस्टम्स में बटे हुए हैं हमारे बॉडी। तो उसी तरीके से तो जब तक हम कैटेगराइज्ड तरीके से नहीं बांटेंगे तब तक हम सही तरीके से डिटेल्ड वे से स्टडी नहीं कर पाएंगे। तो यही रीज़न था कि अगर क्वेश्चन आए कि what is the need of periodization of history, तो नीड एक ही है कि for the ease of study in a proper and detailed manner and to gather the information the periodization of history was done. चलिए नेक्स्ट टॉपिक की ओर आते हैं कि an overview of the modern period in, uh, in India, कि भाई एक ओवरव्यू है कि ये पीरियडाइजेशन करने से हमें क्या-क्या पता चलता है बेसिकली। तो यहाँ पर, अ, पांच पॉइंट्स हैं, इसको ध्यान से सुनोगे तो एकदम बहुत अच्छे से क्लियरेंस हो जाएगा कि how the decline of the Mughal empire and the rivalry become the rulers of the various Indian states help the British gain a foothold in India. तो बेसिकली ये ओवरव्यू है मॉडर्न पीरियड का कि मुगल एम्पायर का जो डिक्लाइन हुआ और राइवलरी, हमारे, अ, रूलर्स का जो राइवलरी था, आपस में जो दुश्मनी थी, इस दुश्मनी का फ़ायदा उठाकर ब्रिटिशर्स ने अपने कदम को मजबूती से इंडिया में रखने का प्रयास किया। और यही, अ, आप राजाओं के बीच में, क्योंकि पूरा भारत अगर आप काउंट करोगे तो अबाउट 600 प्रिंसली स्टेट्स में डिवाइडेड था।
लगभग 600 सा-, 600 से ज़्यादा ही होगा, छोटे बड़े रजवाड़ों में डिवाइडेड था, कोई स्टेट्स डिस्ट्रिक्ट कुछ नहीं था। एंड उनके बीच में भी आपस में लड़ाइयाँ होती रहती थी, और ये लड़ाई जब भी होता था तो जो जीता बाउंड्री उसका बढ़ गया, जो हारा बाउंड्री उसका घट गया। तो एक फिक्स बोलकर जगह नहीं था, और जब फिक्स जगह नहीं था तो फिक्स एडमिनिस्ट्रेशन भी नहीं था, तो इससे बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते थे। धीरे धीरे हर राजा एक समय में बहुत पावरफुल होता था, लेकिन एक समय के बाद वो कमज़ोर होता ही था। तो इससे क्या होता था, उसका राज्य छोटा बड़ा हो जाता था, लोग बढ़ जाते थे। इससे एडमिनिस्ट्रेशन और वो जो राज्य है वो उस-, उसमें स्टेबिलिटी नहीं आएगी, कभी नहीं आएगी। अगर आपका घर छोटा बड़ा होता रहेगा, लोग घटते बढ़ते रहेंगे, तो आपके घर में स्टेबिलिटी कभी नहीं आएगी, पावरफुल कभी नहीं हो पाएगा। एंड जब तक स्टेबिलिटी और पावर नहीं आएगा तब तक वो जगह कभी भी डेवलप नहीं हो सकता है। तो इसीलिए, अ, ये ओवरव्यू है। ब्रिटिशर्स ने एक काम तो ज़रूर किया कि सबसे पहले उन्होंने स्टेबिलिटी लाया, कि एक जगह को कॉन्फ़िगर किया, सबसे पहले एक बाउंड्री को कॉन्फ़िगर किया, उन्होंने बाउंड्री क्लियरेंस रखा। बाउंड्री क्लियरेंस के बाद एडमिनिस्ट्रेशन को 100% पुख्ता किया, तभी वो लोग एक एम्पायर को बना पाए, एक एम्पायर को इस्टेब्लिश कर पाए। मानते हैं गलत बहुत सारा है, मगर अगर हम लोग सबक लेने की कोशिश करेंगे तो यही सच है। तो यहाँ पर एक ही decline of Mughal empire and the rivalry become the ruler between the rulers of various Indian states help the British to gain a foothold in India. Next है about the way in which British come to power and how they annexed many princely states and formed laws and policies to of their own. इन्होंने किस तरीके से सबसे पहले, अ, दुश्मनी रा-, आपस के राजाओं का दुश्मनी का फ़ायदा उठाया, फिर उसके बाद धीरे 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 छोटे बड़े प्रिंसली स्टेट्स को अपने कब्जे में किया और उसके बाद अपने कानून और पॉलिसीज़ को इनके ऊपर थोप दिया। ला नेक्स्ट वन है about the impact of the rule of the economy, society and culture of India. ये हमारे कंट्री में जो ब्रिटिश का अपना एक रूल था और हमारे अपने सोसाइटी का एक इम्पैक्ट था, हमारा अपना एक इकोनॉमी का इम्पैक्ट था, हमारा अपना एक सोसाइटी का इम्पैक्ट था, हमारा अपना एक कल्चरल रूल का इम्पैक्ट था। धीरे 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 इन सब में एक बहुत बड़ा चेंज आया। इन सब में कहीं ना कहीं डायरेक्टली चाहे इनडायरेक्टली ये ब्रिटिश रूल से अफेक्टेड हुए और इनमें भी चेंज आया और इनको चेंज एक्सेप्ट करना पड़ा। Next one, about the independence movement starting from the uprising in 1857 till the day India gained independence on 15th August 1947. तो ये भी एक इम्पैक्ट है कि मॉडर्न इंडिया ने ये प्रूफ किया कि ब्रिटिशर्स ने जो भी किया, जैसे ही लोगों को, सबसे पहली बात लोगों को ज्ञान हुआ, जब से ज्ञान हुआ लोगों को अपने अंदर कि भाई this is our country and we should have the right to rule over our country, ये ज्ञान ऐसे नहीं हुआ। सबसे पहले लोगों में देशभक्ति की भावना आई, that means nationalism की भावना आई, तब लोग अवेयर हुए। तो ये अवेयरनेस आने के बाद धीरे-धीरे लोगों ने रिवोल्ट करना स्टार्ट किया और ये रिवोल्ट होने में समय लगा क्योंकि ए, बहुत सम-, सालों लग गए, हज़ारों लाखों लोगों ने कुर्बानियाँ दी, तब जाकर धीरे-धीरे इंडिया ने इंडिपेंडेंस को गेन किया। एंड लास्ट है, ब्रिटिशर्स लोगों ने शुरू से ही एक डिवाइड एंड रूल का पॉलिसी ये शुरू से अपनाते आए हैं एंड ये जाते-जाते भी हमारे जो रिवोल्ट है उसको कमज़ोर करने के लिए इन लोगों ने एक बहुत ही गंदा सा एक गंदगी छोड़ गए कि वो था partition of the colonial India into India and Pakistan. तो एक बहुत बड़ा ये धब्बा था और ये जो इंडिया पाकिस्तान का जो विभाजन हुआ इसने एक बहुत ही गंदा सा कॉन्सेप्ट इंडिया में छोड़ गया, वो रिलीजन वाला कॉन्सेप्ट कि हिंदू मुस्लिम टाइप का ये गंदा फीलिंग छोड़ गए जिसका भुगतान हम आज भी कर रहे हैं। तो ये ओवरव्यू था मॉडर्न पीरियड का, ये सारी चीज़ें हुई थी और यही चीज़ों ने मॉडर्न पीरियड को जन्म दिया था। मेडिवल पीरियड से अब हम मॉडर्न पीरियड के रह गए थे। और मेडिवल पीरियड क्या था कि भाई जो एंशिएंट पीरियड था उस समय के रूल्स रेगुलेशन कस्टम कल्चर सारी चीज़ें ट्रेडिशन जो भी थे वो धीरे-धीरे एंशिएंट से मेडिएवल में कन्वर्ट होते चले गए एंड लोग उस चीज़ को एक्सेप्ट करने लगे। तो ये हिस्ट्री हमारा एंशिएंट मेडिवल मॉडर्न ये प्रूफ करता है कि किस तरीके से समय के साथ धीरे-धीरे लोगों ने चेंजेस को एक्सेप्ट किया एंड उन चेंजेस को एक्सेप्ट करने के बाद कंट्री में अलग-अलग सेक्शन ऑफ the society में अलग-अलग चीज़ों में उसको लागू भी किया। चलिए नेक्स्ट टॉपिक में आते हैं, सोर्सेस ऑफ modern history. तो हमारे modern history का जो सोर्स है, basically sources of modern history are very richer and more varied than those of the ancient and medieval periods, and they are classified into two categories. First is primary sources and second is secondary sources. So let us start with the primary sources. Basically, primary sources are the first hand accounts of an event of the history and it is compiled by the people who had witnessed the event. तो हम लोग कह सकते हैं प्राइमरी सोर्स बेसिकली वैसे सोर्स है जिसने विटनेस किया है, उस समय को देखा है, उस समय को फील किया है। तो they are the original material, basically monuments, coins, inscriptions, paintings, sculptures and the artifacts. These are the example of primary sources. In addition to these primary sources for the modern period include government report, newspaper, letter, diary, interview, autobiography, photographic films, maps.
These were also acting as an primary sources. चलिए प्राइमरी सोर्स तो क्लियर हो गया। नेक्स्ट में आते हैं secondary source. Basically secondary source क्या थे? तो these are the those sources which are based on the study of primary sources and they are created by the scholars and the who study a variety of primary sources and analyse them. Basically primary source क्या था? जो ओरिजिनल चीज़ें थी वो प्राइमरी सोर्स में आती थी, जैसे स्कल्पचर्स, मॉन्यूमेंट्स, कॉइन्स, इंस्क्रिप्शंस, ये सारी ओरिजिनल चीज़ें थी, तो ये प्राइमरी सोर्स में आते थे। ये प्राइमरी सोर्स की चीज़ें हैं, डायरेक्ट डील करता था उस समय को, उस समय को रिप्रेजेंट करता था, तो वो प्राइमरी सोर्स आता था। सेकेंडरी सोर्स में क्या आएगा? जितने भी स्कॉलर्स हुए, विद्वान लोग हुए, इन लोगों ने प्राइमरी सोर्स को स्टडी किया, उसको एनालाइज किया, उसके बारे में जानकारियाँ इकट्ठी की कि अगर छोटा सा कॉइन भी है तो कॉइन किस तरह का जानकारी देता है। तो कॉइन, अगर वो कॉइन गोल्ड का है तो इसका मतलब है कि वो समय बहुत ज़्यादा प्रॉस्परस था। अगर वो कॉइन कॉपर या टीन का है तो इसका मतलब है वो समय उतना ज़्यादा प्रॉस्परस नहीं था। और साथ ही साथ कॉइन में क्या-क्या, माने जो ड्राइंग्स वगैरह होते थे, इसका मतलब है उस समय लोगों को मेटलर्जी का बहुत ज़्यादा नॉलेज था, अलग-अलग टाइप के डिज़ाइन, एक परफेक्ट डिज़ाइन बनाना, तो बहुत सारी चीज़ें हैं। एंड कॉइन्स में उस समय के जो रूलर्स थे अपने अपने समय के इंफॉर्मेशंस लोगों को देते थे, उसमें समय लिखा होता था, अगर समय का जानकारी उनको था। तो इस तरीके से ये लोग जो भी स्कॉलर्स हैं ये प्राइमरी सोर्स को अच्छे से स्टडी करते थे और स्टडी करने के बाद फिर अपना नॉलेज देते थे। तो इनका जो सेकेंडरी, ये सेकेंडरी इंफॉर्मेशन सोर्सेस में काउंट होता था। And secondary sources many include scholarly books and journals. जाहिर सी बात है अगर हमें कोई भी पुराना आर्कियोलॉजिकल सोर्स मिले तो हमें उसको स्टडी करना, करने के लिए हमें सेकेंडरी सोर्स की ज़रूरत पड़ेगी। बेसिकली कॉइन, इंस्क्रिप्शन, ये कोई भी चीज़ अगर मिल जाए तो हम तुरंत उसके बारे में इंटरप्रेशन या इंफॉर्मेशन नहीं दे सकते हैं, हमें उसको स्टडी करना होगा, या फिर अगर हम अच्छे से स्टडी कर लेंगे तो हम खुद सेकेंडरी सोर्स देने के लायक हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट में आते हैं some of the important sources of modern period of Indian history. हमने थोड़ी देर पहले ही स्टडी किया था कि क्या-क्या, और भी अलग-अलग प्राइमरी और सेकेंडरी को छोड़कर और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट सोर्सेज क्या है। वो कॉलोनियल सर्वे है, ऑफिशियल रिकॉर्ड है, लिटरेचर्स है, ऑटोबायोग्राफीज है, फोटोग्राफ्स एंड फिल्म्स है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो प्राइमरी और सेकेंडरी सोर्सेज को छोड़कर भी है। चलिए हम लोग इसी को थोड़ा सा स्टडी करते हैं कि बेसिकली कॉलोनियल सर्वे क्या था। तो when the British establish their rule in India, they realise that the importance of knowing the country as well as in order to form to administer it effectively. Britishers को ये अच्छी तरीके से समझ में आ गया था कि अगर इंडिया में रूल करना है तो इंडिया के बारे में पूरी जानकारी हमें होनी चाहिए। इंडिया के आगे की पीछे की, मतलब पास्ट का, प्रेजेंट का, एक एक चीज़ का जानकारी इनके पास होना चाहिए, चाहे वो हिस्ट्री हो, चाहे वो लैंग्वेज हो, कल्चर हो, टोपोग्राफी हो, नेचुरल वेजिटेशन हो, वाइल्ड लाइफ हो, ये सारा चीज़ उनको पता होना चाहिए। इससे क्या होगा, उनका जो गवर्नेंस है वो बहुत इफेक्टिव होगा। क्योंकि ब्रिटिशर्स लोग बहुत पढ़े हुए लिखे थे, बहुत डेवलप लोग थे, पढ़े लिखे नहीं, पढ़े लिखे तो थे ही, वो बहुत ज़्यादा हाईली डेवलप थे, हम लोग से तो कहीं ज़्यादा डेवलप थे। जो ज्ञान, जो बुद्धि हमें बाद में आया, ये उन्हें बहुत पहले हमसे आगे पहले ही आ चुका था। तभी तो उन लोगों ने एक समय है, एक समय में ब्रिटिशर्स लोगों पूरा वर्ल्ड का लगभग 50% ब्रिटिशर्स के अंडर में था। चलिए नेक्स्ट आगे देखते हैं। Official institution such as Archaeological Survey of India, Geological Survey of India and Zoological Survey of India was setup. तो इन लोगों ने, ब्रिटिशर्स ने स्टडी करने के लिए ऑफिशियल इंस्टीट्यूशन सेटअप किए। आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट था, जियोलॉजिकल डिपार्टमेंट था, जूलॉजिकल डिपार्टमेंट था। ये डिपार्टमेंट इन लोगों ने स्टडी किया, इंडिया को बहुत ही अच्छे से डिटेल वे में एक एक चीज़ का स्टडी किया। तभी तो उनको पता चल पाया कि इंडिया में ये सारे रिसोर्स भरे पड़े हैं, और तब से उस रिसोर्स को खोदना शुरू किया और अपने कंट्री में ले जाना शुरू किया। तो और साथ ही साथ ये सारा चीज़ स्टडी करने के बाद उनको अच्छे तरीके से पता चल गया कि भाई इंडिया के किस टाइप, किस कैटेगरी के लोग मिलेंगे, लोगों की कैटेगरी क्या होगी और उन पर राज करने का हमारा पॉलिसी क्या होगा। ये हर डिटेल जानकारी से, बारीकी से सारा डिटेल लेने का यही सबसे बड़ा फ़ायदा होता है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक में आते हैं, official records of the British. तो ऑफिशियल रिकॉर्ड क्या था ब्रिटिश का? The British had left behind a huge body of documents such as official letters, correspondence, government orders, act, survey map and census record. तो ये ब्रिटिशर्स लोग अपने एडमिनिस्ट्रेशन को बेटर करने के लिए समय समय पर ऐसे रिकॉर्ड्स लेते रहते थे। These records focus in the official point of view and do not provide much information on how the people of country responded to the policies. ये जो भी रिकॉर्ड था ब्रिटिशर्स का, जो भी रिकॉर्ड था वो फिजिकली तो काउंटिंग करके चला जाता था हर चीज़ का, लेकिन एक्चुअली वो लोग जो ओरिजिनल चीज़ें होती थी इस चीज़ की जानकारी ये लोग कभी नहीं देते थे। जैसे ब्रिटिशर्स ने जितने भी पॉलिसीज़ लगाए ज़बरदस्ती, चाहे वो सब्सिडी रिलायंस पॉलिसी हो, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स पॉलिसी हो, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट पॉलिसी हो या आर्म्स एक्ट पॉलिसी हो, इतना सारा पॉलिसी ब्रिटिशर्स ने लगाया, मगर इनका समाज के ऊपर क्या असर रहा, लोग उसके बारे में कैसा रिएक्ट करते थे, पॉजिटिव रिएक्ट करते थे, नेगेटिव रिएक्ट करते थे या डायरेक्ट रिवोल्ट करते थे या अपोज करते थे, ये सब चीज़ के बारे में ब्रिटिश रिकॉर्ड में कभी कुछ भी लिखा हुआ नहीं मिला है। ये सारी चीज़ मिली है कहाँ से?
जो लोग इंडिया को घूमने के लिए आए, बाहर से जो ट्रैवलर्स वगैरह आए थे और इंडियन जो स्कॉलर्स थे वो लोग लिखते थे इस चीज़ के बारे में। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। Next is literature. Books and essays published during the British rule in India are the important source of modern Indian history. Basically, uh, writings of, uh, writings of the British rule, it helped to understand how the, uh, how they view India and its people. Britishers लोग इंडिया के बारे में किस तरीके से व्यू लिखते थे और इसके बारे में क्या लिखते थे, तो ब्रिटिशर्स के राइटिंग में यही समझ में आ जाता था। वैसे भी ब्रिटिशर्स लोग इंडिया को बहुत ही, अ, नीच भाव से देखते थे। That means they use to consider themselves as superior and they use to consider the Indian, Indians as a very inferior. बहुत ही नीच भावना से देखते थे हम लोग को। तो और यही नीच भावना डिस्क्रिमिनेशन को उत्पन्न किया। और फिर धीरे धीरे ब्रिटिशर्स ने जब एक्सप्लॉयटेशन करना स्टार्ट किया, तब कुछ पढ़े लिखे और समझदार लोग थे जिन्होंने दो पूरे देश को अवेयरनेस फैलाने का काम किया, पूरे देश में लोगों को जागरूक करने का काम किया। तो उनकी राइटिंग्स थी basically the writings of great Indians like Bankim Chandra Chatterjee, Jyotirao Phule, Rabindranath Tagore, Dinabandhu Mitra, ये लोग वर्निकुलर, वर्निकुलर लैंग्वेज में लिखते थे and they as language are very important. इनका जो राइटिंग्स होता था ये बहुत ही मतलब बहुत ही ज़्यादा, अ, जोश भरने वाला और जागरूकता फैलाने वाला और जानकारी देने वाला होता था। ये लोगों को जगा देता था कि भाई क्या हो रहा है, क्या होना चाहिए, लोग सोचते थे अपने बारे में। तो as they depicted the social problems of that period and the injustice by the British. Basically ये उस समय का जो सोशल प्रॉब्लम जितना भी था उसके बारे में ज़रूर बताते थे। खासकर ब्रिटिशर्स ने बेसिकली इन लोगों के लिए क्या हुआ, न्यूज़पेपर को ही बंद करवा दिया, कॉपीराइट दे दिया, मोनोपोली दे दिया कि भाई बिना मुझसे पूछे क्या छापना है नहीं छापना आप नहीं छाप सकते। इस तरीके से न्यूज़पेपर को बंद करवाया और जितने भी ग्रुप थे जो भी अगेंस्ट में आंदोलन करते थे उनको पकड़ के जेल में डाल देना एंड डायरेक्टली इनडायरेक्टली बहुत तरीके से उनको माने परेशान करना और सज़ा देना। इस तरीके से ब्रिटिशर्स लोग शुरू से करते आए हैं, जिनका तो रिकॉर्ड में कोई जिक्र भी नहीं है। नेक्स्ट है autobiography such as My Experiment with Truth by Mahatma Gandhi and the Towards Freedom by Jawaharlal Nehru are also important to understand the nature of the British rule in India. जाहिर सी बात है ब्रिटिश रूल को अगर समझना हो तो इनके बुक्स को पढ़ना होगा, क्योंकि इन लोगों ने जो भी उस वक्त के हालात थे उसको उसी चीज़ को एग्जैक्टली रूप में लिखा भी है।
Next one is newspapers and periodicals. तो newspapers are the valuable source of information, हम सभी को जानते हैं। They provide us the chronology of the events. जाहिर सी बात है न्यूज़पेपर्स एकदम एक सीरियल वाइज क्रोनोलॉजी को पेश करता है शुरू से कि भाई एक तारीख को क्या हुआ, दो को क्या हुआ, तीन को क्या हुआ, चार को क्या हुआ। इस तरीके से ये लोग का जो डॉक्यूमेंट्स होता है वो लोगों को कंप्लीट इंफॉर्मेशन देता है। They also give us an insight into the prevailing public opinion. और जाहिर सी बात है पब्लिक ओपिनियन को भी ये लोग सबके सामने रखते हैं। On a wide variety of political, economic and social issues. जाहिर सी बात है न्यूज़पेपर लोकल बिकने वाला चीज़ है तो वहाँ के लोकल न्यूज़ को ज़रूर मान्यता मिलती है। जैसे पॉलिटिकल कंडीशन क्या है, इकोनॉमिक कंडीशन क्या है, सोशल कंडीशन क्या है, इश्यूज़ क्या है, ये सब चीज़ें न्यूज़पेपर में ज़रूर होती हैं। Some of the earliest newspaper published in England, sorry, published in English language are Bengal Gazette, the Calcutta Gazette and the Madras Courier. ये तीन लैंग्वेज हैं जो इसी तीन लैंग्वेज में आ, ये जो न्यूज़पेपर था, ये न्यूज़पेपर रिलीज़ होता था बेसिकली ये मेन तीन लैंग्वेज में, और ये इंग्लिश ही था। उसके बाद धीरे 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 लोकल लैंग्वेज में भी न्यूज़पेपर छपना शुरू किया। जैसे है बॉम्बे समाचार, केसरी, अमृता बाजार, पत्रिका एंड ब्रिटिश सेंटिमेंट। इस तरीके का लोकल न्यूज़पेपर भी था जो लोकल लैंग्वेज को यूज़ करता था। नेक्स्ट वन है फोटोग्राफ्स एंड फिल्म्स। तो फिल्म्स एंड फोटोग्राफ्स ये बेसिकली एक तरीके का प्रूफ है जो सेकेंडरी प्रूफ के रूप में भी माना जाता है। अगर आप अभी एक क्लिक रखते हो तो ये क्लिक 10 साल 20 साल के बाद भी आप देखोगे तो वो क्लिक वैसा का वैसा ही रहेगा। सीधी सी बात है, इसलिए हम लोग फोटोग्राफ्स और फिल्म्स को एक प्रूफ के रूप में या फिर एक मेमोरी के रूप में भी रख सकते हैं। Next one is photographs and films. The British made good use of photography because both as a tool to the document of India and इसको एज एन हॉबी भी हम लोग ले सकते हैं। तो ब्रिटिशर्स लोग पहले ये हॉबी रखते थे, धीरे धीरे बहुत सारे इंडियंस ने इन हॉबी को कॉपी किया and later on many Indians took also took up photography as it can be used as a memory proof for the past events of time. तो जाहिर सी बात है ये हट्टे कट्टे लोग भी इसको अच्छे से कर सकते हैं, ऐसी बात कोई ज़रूरी नहीं है। बेसिकली फ़र्क यही है कि हमें उस क्षेत्र का ज्ञान होना चाहिए। अगर हम फोटोग्राफ्स और फिल्म्स बनाते हैं तो हमें फोटोग्राफ्स और फिल्म्स का ज्ञान होना चाहिए। बहुत सारे पुराने फोटोग्राफर्स लोग क्या करते हैं, अपना एग्जीबिशन लगाते हैं पुराने पुराने फोटोग्राफ्स का। इससे क्या होता है, उस समय का एक दृश्य है जो हम लोग को हंड्रेड परसेंट क्लियरेंस हो जाता है कि उस समय सोसाइटी का कंडीशन कैसा था, उस समय लोग पहनावा क्या पहनना ज़्यादा माने पसंद करते थे, उस समय सोसाइटी का क्लास किस तरीके से डिवाइडेड था।
उस समय लोग स्टैंडर्ड कैसे मेंटेन करते थे। तो बेसिकली फोटोग्राफ और फिल्म हम लोग इसको बोल सकते हैं it can be used as a memory और proof of the past time हम लोग लिख सकते हैं। अभी भी हर एक के घर में, क्योंकि पहले फोटोग्राफ्स लेने के लिए अलग से कैमरा होते थे, कैमरा के रील को धुलवाने के लिए अलग से लैब होते थे, अब तो मोबाइल फ़ोन्स में ये फैसिलिटी आ गया है, तो हम लोग और ज़्यादा से ज़्यादा हर एक इवेंट का फोटोग्राफ रखते हैं ताकि भविष्य में जब ये समय बीत जाएगा हम लोग उस फोटो को देखकर अपने आप को मतलब या वो बीते हुए पल को याद कर सकते हैं। तो इस तरीके से बोल सकते हैं फोटोग्राफ्स और फिल्म्स का एक बहुत बड़ा रोल है टाइम को बताने के लिए। नेक्स्ट है places where the sources are preserved. तो कौन-कौन से जगह पर इन सोर्स को प्रिजर्व किया गया है? तो एक है आर्चीव, म्यूजियम और लाइब्रेरी। आर्चीव्स क्या है? आर्चीव्स कह सकते हैं these are the institution where different kinds of historical documents are preserved. The National Archive of India contains the document like, uh, of Indian history from its ancient times. तो हम लोग का जो आर्चीव्स है यहाँ पर पुराने पुराने एंशिएंट हिस्ट्री से रिलेटेड आर्ची माने इंफॉर्मेशन और डॉक्यूमेंट्स रखे हुए हैं, इसको इसलिए आर्चीव्स कहते हैं। It is important custodian of the records of the colonial period. जाहिर सी बात है कॉलोनियल पीरियड के समय में जितना भी रिकॉर्ड्स फिलअप किए गए, जितना भी रखा गया, उन सब का अभी भी वो सारा खिताब कागज़ वगैरह जो रिटर्न रिकॉर्ड्स है वो अभी भी आर्चीव्स में रखा हुआ है। The National Archives of India is located at New Delhi. हम लोग न्यू दिल्ली में जाकर इस नेशनल आर्चीव्स ऑफ इंडिया में जाकर हम लोग देख सकते हैं कि उस समय डॉक्यूमेंट्स कैसे मेजर होते थे, किस तरीके से लिखे जाते थे एंड उनको कैसे संभाल कर सुरक्षित रखा गया है। नेक्स्ट वन इज म्यूजियम। तो museum are the institution that preserve objective objects of scientific, cultural and historical importance. <clears throat> National Museum at Delhi, National Museum at Kolkata and C S M B S Museum at Mumbai, ये तीन एग्जाम्पल है, बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। यहाँ पर हम लोग sculpture, coin, manuscripts and other things of the related period are also kept. हम लोग कह सकते हैं उस समय का जो भी पुरानी पुरानी चीज़ें मिली है खोद कर, तो वो सारी चीज़ों को आर्चिव में रखा जाता है ताकि लोग उसको स्टडी करके कुछ ना कुछ बुद्धि हासिल कर सके, गलत सही जो भी है बुद्धि हासिल कर सके। Next one is the libraries. Basically libraries are the place where books are kept and preserved. हम लोग जानते हैं जहाँ किताबों को अच्छे से सुरक्षित रखा जाता है तो उसको हम लोग लाइब्रेरी कहते हैं। अब British Library in London contain the Indian official records, a large collection of documents that deal with the administration of India from 1600 to 1947. Basically जो लाइब्रेरीज था वो भी पुराने पुराने, खासकर उस समय के पुराने लोगों के पुराने डॉक्यूमेंट्स को लाइब्रेरी रखता है। तो ये बहुत एक बहुत बड़ा लार्ज कलेक्शन है जो हमारे इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन के समय में जो रिटर्न रिकॉर्ड्स रखे गए उनका भी लेखा जोखा <clears throat> उनका भी जो भी रिटर्न डॉक्यूमेंट्स है, कागज़ वगैरह सारा चीज़ जहाँ जितना मिल पाया है वो सबको अच्छे तरीके से रखा गया है। आज भी देखा जा सकता है, टिकट लगता है देखने का, जाकर देख सकते हैं, समझ सकते हैं कि किस तरीके से रिकॉर्ड मेंटेन किया जाता था। उस समय भी लोग कितने जागरूक थे, अपने समय के हिसाब से किस तरीके से काम करते थे। नेक्स्ट वन इज़ लाइब्रेरी. तो library is a place basically that deals with the books and books are kept preserve. तो लाइब्रेरी आप लोग जानते हैं, इसको पुस्तकालय कहते हैं। यहाँ पर किताब ही रखा जाता है सही तरीके से, और किताब को सही तरीके से रखने से क्या होता है, वो सुरक्षित रहता है। Next one, the British Library in London contains all the Indian official record. तो इंडियन ऑफिशियल रिकॉर्ड म्यूजियम्स में भी है, लाइब्रेरीज में भी है। A large collection of documents that deal with the administration of India from 1600 to 1947. जाहिर सी बात है, एंशिएंट हिस्ट्री, मेडिवल हिस्ट्री और इंडियन और modern history, इन सब का लेखा जोखा फाइनल इन सब चीज़ का लेखा जोखा, दैट मीन्स एंशिएंट से लेकर इंडिया के इंडिपेंडेंस तक का जो भी डॉक्यूमेंट्स है, जो भी बच गया है, मिल पाया है, कलेक्ट हो पाया है, वो सब लाइब्रेरीज में रखा हुआ है। एंड लास्ट है, the National Library of India is in Kolkata and also has many important documents from which we can reconstruct our history of the colonial era. तो ये जितने भी बुक्स हैं, हम लोग वो बुक्स को स्टडी करके एक धारणा बना सकते हैं कि बेसिकली उस समय क्या होता था, उस समय का समय क्या था, उस समय लोग किस तरीके से मेंटेन करते थे रिलेशनशिप को, आ, ये सारी चीज़ें। तो स्टूडेंट्स, आई होप आप लोगों का ये चैप्टर कंप्लीट हो गया एंड uh, मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर लेके, एक दूसरा चैप्टर लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।